हमारा चैनल यूटूब हंसराच बोराना आज हम बात करेंगे मेडिकल इंसूरंस आदमी को क्यों खरीना चाहिए इंसूरंस इसलिए खरीता है कि जिन्दगी में 2-6 जैसी होती है जो एक आदी बैक आ जाता पीछे एक सामजिक जैसे साधी विवाहा ये बड़े-बड़े सामजिक खर से इसमें 2-3 साल बैक आ जाता है दुस्तरा चलो वो उसमें बैक भी आजाना नूद प्रॉब्लम क्योंकि प्री प्लानिंग होती है कि इस तारिक को हमारे साधी होने वाली है अगले साल हमारे पही की चोटे बच्चे क साधी होने वाली है तो हम उससे पहले से प्लानिंग बना लेते हैं और एक अर्थिक एक ये खर्चे होते हैं जो आर्थिक खर्चे कह सकते हैं आप इसको मेडिकलम बीमारिया बीमारिया कहके नहीं आते हैं ना घर पुछती है कि ये अमीर का घर है या करीब का ना ही जाती भी मारी इसलीए मेरा माना चाहिए आपको मेडिकल इंस्वरंस करवाना चाहिए प्रप्राइब प्रप्राइब जाएगा एक बार आपको अधिक जानकरी के लिए हमारे एडवीजर से आपको पॉल करना चाहिए नीचे नमबर लिखे हुए हैं आप उनको पॉल कर सकते हैं और अभी देख लिए आप दो दिन पहले जो फिलम के बहुत बड़े इस्टार इर धिशिकपुर जैसे महा नायब नामसी नीरो हैं उनके पास पैसो कोई कमी नहीं है और अमेरिका में अपना इलाज कर वा लेकिन फिर भी यानि ऐसी बीमारी आ जाती है अगसे क्या होता है इस यह इस परिवार संबल हो जाता है और आर्थिक सपोर्ट मिल जाता है और इलाज के दिए में पैसे इसलिए आप नॉर्मली है आप 210 रुपे जमा करवाते हो कल हमने अमारे साथ कुछ वजाता है तो इसमें 10 लग तक हैल् परिवार को प्यार करते हो बच्चों को चाहते हो इसलिए उनके पविश्य को देखके आपको शिक्योर होना पड़े चाहिए यह पॉलिशी लेने से आप एक परकार से आप एक दम फ्रीडम हो जाओगे आपको एक अच्छी नीद आएगी क्योंकि आपके मन में जो एक पर परिवार को प्रीडम हो जाओगे कर दो मेरे साथ कुछ बिच्चों को गया तो मेरे बच्चों को बढ़ा मेडिकल का सपोर्ट में जाएगा अगर मैं गया तो इस वरह से यानि आज एस समय में जो हम समय देख रहे हैं यानि हमारे नजरों में बड़े-बड़े हस्तिया ज आपको मेरे से मिलते रहेंगे आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि हर नए अपडेट हर नहीं जानकर सबसे पहले आपकी मोबेल में आएगगे कर दो और में आ यानि ही हमारे जका आपकी करुब सिस्टा